Hello everyone, this is Amanpreet Singh and you are watching TEKNOISTIX. इस लास्ट वीडियो में हम लोगों ने एक RF transmitter और रिसीवर डिज़ाइन किया था, जिसकी हेल्प से हम बहुत सारी एप्लीकेशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। लाइक हम उसे अपनी रोबोटिक्स की एप्लीकेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर उसको Home Automation में इस्तेमाल किया जा सकता है। उम्मीद है गाइज वो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हैं, या फिर आप इस आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। इस आज का जो हमारा वीडियो है ये उसी वीडियो के कंटिन्यूशन में है। उसी RF transmitter और रिसीवर को आज हम एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में यूज़ करने वाले हैं। आज हम एक Home Automation System बनाएंगे जिसमें हम उसी RF transmitter को यूज़ करेंगे अपने अप्लायंसेस को कंट्रोल करने के लिए। तो चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, अगर लास्ट वीडियो आप लोगों ने देख लिया है तो आप लोगों को याद होगा लास्ट टाइम हमने ये सर्किट डिज़ाइन किए थे, जिसमें HT12E जो कि एक Encoder IC था जिसको हमने RF transmitter के साथ इंटरफेस किया था, HT12D decoder IC को हमने RF receiver के साथ इंटरफेस किया था। ये सारी सर्किटरी बनाने के बाद ये सर्किट्स बन के कुछ इस तरीके के तैयार हुए थे। ये हमारा ट्रांसमीटर था और ये हमारा रिसीवर था। ट्रांसमीटर में हमारे पास फोर बटन्स यहाँ पे लगे हुए थे, जिनको प्रेस करने थे से यहाँ पे जो फोर एलईडीज़ हैं ये मैनिपुलेट हो रही थी। इनकी वर्किंग आपको मैं एक बार दोबारा दिखा देता हूँ। इसके बाद हम इन्हीं को मॉडिफाई करेंगे कुछ हद तक, ताकि हम अपना Home Automation का जो आज का हमारा प्रोजेक्ट है वो हम बना सकें। तो ये ट्रांसमीटर को मैंने बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया और यहाँ पे मैं ये रिसीवर को भी बैटरी के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ से बटन प्रेस करने से वहाँ पे एलईडीज़ हैं जो आपकी मैनिपुलेट हो रही हैं। जो ऑन है वो ऑफ हो रही है बटन प्रेस करने पर, जो ऑफ है वो ऑन हो रही हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये बटन जितनी देर तक प्रेस रहते हैं उतनी देर तक आपकी एलईडी फंक्शन करती है और बटन छोड़ते ही अपनी वापस पुरानी स्टेट पे आ जाती है। बट अगर Home Automation में हम बात करें तो वहाँ पे हमें एक बार बटन प्रेस करने से डिवाइस को ऑन होना चाहिए और दूसरी बार प्रेस करने से ऑफ होना चाहिए। तो उसके लिए हमारे पास दो सॉल्यूशंस हैं। या तो हम इस रिसीवर के साथ कोई कंट्रोलर ऐड करें जो, या फिर कोई ऑपरेशनल एम्पलीफायर का सर्किट ऐड करें, कोई भी कंट्रोल सर्किट जो इस स्टेट को होल्ड कर सके, या फिर जो सबसे आसान तरीका है कि हम इन बटन्स को जो कि हमारे पुश टू ऑन वाले माइक्रो ON/OFF Switch हैं, इनको हम रिप्लेस कर दें इस तरीके के ON/OFF बटन के साथ। ये अगर आप बटन देखें, इसको एक बार प्रेस करने से ये ऑफ होता है, इस साइड ये ऑन हो गया है।
ऑफ और ऑन। इसको अगर हम यहाँ पे लगा दें तो ON ऑफ की स्टेट में ऑटोमेटिकली ये एलईडी पहुँच जाएगी। तो सबसे पहले तो आज हम यही करेंगे कि इन बटन्स को हम रिप्लेस करेंगे इन ON OFF Switch के साथ। बट यहाँ पे जो हमने सोल्डरिंग कर रखी है, अगर हम प्रॉपर हर बटन को उतारने लगेंगे तो टाइम भी बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो हम एक एक्स्ट्रा पीसीबी बनाएंगे जिसके ऊपर ये चार बटन हम लगा देंगे और उनसे हम इस रिमोट को कनेक्ट कर देंगे। अगर आप लोग शुरू से इस प्रोजेक्ट को बनाना चाहते हैं तो आप इन बटन्स को रिप्लेस इससे कर सकते हैं, वो बहुत अच्छा है। अगर आप पुराना हमने ये सर्किट बना लिया है और उसको आप ख़राब नहीं करना चाहते हैं एक्सपेरिमेंट के लिए, तो आप इनसे चार वायर्स निकाल कर इन बटन्स को दूसरे पीसीबी पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, जैसा कि आज अभी मैं करने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले तो इन बटन्स को रिप्लेस कर लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है। तो गाइस यहाँ पे हम लोगों ने ये कीपैड बना लिया है। इसमें आप देख सकते हैं, इसमें मैंने चार बटन लगाए हैं, जैसे कि चार बटन हमारे इस सर्किट में थे, बट यहाँ पे मैंने ON ऑफ लगा दिया है। अब इस कीपैड को इस पीसीबी के साथ इंटरफेस करने के लिए यहाँ पे मैंने पीसीबी हेडर्स लगा दिए हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं ये चार पीसीबी हेडर्स इस साइड लगे हुए हैं, जो कि यहाँ से जो बटन की इनपुट्स होंगी या बटन की आउटपुट जो होगी वो इस Encoder तक पहुँचाएंगे। और इस पीसीबी में भी यहाँ पे मैंने पीसीबी हेडर्स लगा दिए हैं, जो कि इन बटन्स के बिल्कुल पैरेलल से निकाले गए हैं। नीचे आप कनेक्शन देख सकते हैं, बटन के बिल्कुल पैरेलल में ही मैंने वो पीसीबी हेडर्स निकाले हैं। तो अब इन पीसीबी हेडर्स को हम इन पीसीबी हेडर के साथ कनेक्ट कर देंगे ताकि ये जो हमारा रिमोट है कंप्लीट हो सके विद ON OFF Switch. पहले इस बटन से तो सिर्फ प्रेस करने से ऑन होता था, छोड़ने से ऑफ हो जाता था। तो अब ये भी हम इसके साथ इंटरफेस करते हैं और दोबारा से चेक करते हैं कि यहाँ पे जो एलईडीज़ हैं इन बटन्स के साथ स्टेबल हो रही हैं या फिर नहीं। तो चलिए कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट करने के लिए मैं ये जंपर वायर्स इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो चार हमारी बटन के इनपुट्स हैं और एक ग्राउंड भी चाहिए होता है कीपैड के लिए, तो ग्राउंड मैंने इस साइड से निकाल दिया है। तो सबसे पहले यहाँ से मैं ग्राउंड कनेक्ट कर लेता हूँ और जो बाकी इनपुट्स हैं यहाँ से एक सीरियल में हम कनेक्ट कर लेते हैं। ये कनेक्ट हो गई हैं और इनके जो भी दूसरे एंड हैं ये हम इस पीसीबी में लगा देते हैं। पर्पल वाला हमारा ग्राउंड था तो ग्राउंड के लिए मैंने यहाँ पे कनेक्शन निकाला है। इसके अलावा जो बाकी चार इनपुट्स हैं वो कनेक्ट कर लेते हैं। ये हमारी कनेक्ट हो गई हैं। तो अभी ये हमारा रिमोट कंप्लीट होके एक ही पार्ट बन गया है अब ये पूरा। अगर आप दोबारा से इस सर्किट को बना रहे हो तो मेक श्योर आप ये वाले बटन यहीं पे सीधा लगा दीजिए, तो आपको ये कनेक्शन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये बटन आप मत लगाएं, यहाँ पे लगा दें ये वाले, तो ON ऑफ का काम आपका करेगा। तो चलिए अब इसको पावर दे के देखते हैं। पहले हम अपने रिसीवर को भी पावर देते हैं। रिसीवर हमारा ऑन हो गया है। अब ट्रांसमीटर को हम पावर देते हैं।
ट्रांसमीटर को पावर देते ही जो हमारी कनेक्शन वाली एलईडी है वो ऑन हो गई है। अब जो यहाँ पे ये बटन्स थे, इनसे जब मैं बटन को प्रेस करता था तब वो ऑन होती थी एलईडी। तो यहाँ पे भी बटन है हमारे, ये जो भी प्रेस हो रखा है इसको पहले मैं ऑफ़ कर देता हूँ, और ये भी ऑन है, इसको भी ऑफ़ कर देता हूँ। तो ये इनिशियल स्टेट पे आ गया। अब इन बटन से जो काम होता था कि बटन प्रेस करने से ऑन होती थी, छोड़ने से ऑफ हो जाती थी। सारे बटन से इसी तरीके से काम कर रहे थे, वो अभी भी ऐसे ही काम कर रहे हैं। अब इस कीबोर्ड से अगर मैं कोई बटन प्रेस करूं, जैसे ये मैं पहला बटन प्रेस करता हूं, इसे देख सकते हैं मैंने बटन ऑन कर दिया और यहाँ पे ये एलईडी परमानेंट ऑन हो गई है। दोबारा से इसको मैं करूँगा तो वो ऑफ हो गई। ऐसी सेकंड हमारी ऑन हो गई, दोबारा प्रेस करते ऑफ हो गई। ऐसी बाकी जो दोनों हैं यहाँ पे ऑफ, ये भी ऑफ, ऑन, ऑन, इनको भी हम ऑन कर सकते हैं। ये चारों हमारी ऑन हो गई। इस तरीके से रिमोट अभी हमारा ऑन ऑफ के लिए रेडी है। अब हमें इस रिसीवर के साथ कुछ कनेक्शंस बनाने हैं ताकि हम इस रिले को इंटरफेस कर सकें। रिले की वर्किंग भी मैंने एक वीडियो में एक्सप्लेन करी हुई है, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि रिले कैसे काम करता है, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। तो इस रिले को अभी इसके साथ इंटरफेस करने के लिए भी हमें ऐसे हेडर्स चाहिए होंगे। तो इन एलईडीज़ के साथ से मैं एक एक हेडर निकाल दूंगा जो कि यहाँ पे इनपुट के ऊपर कनेक्ट हो जाएगा, और इस रिले की जो आउटपुट है एज अ Switch जो काम करती है, इससे हम अपनी मेन कोई भी अप्लाइंसेस कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक बल्ब आपको कनेक्ट करके दिखाऊंगा और उसको इस रिमोट के साथ ऑन ऑफ हम करके देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पे पीसीबी हेडर्स निकाल के इस रिले को कनेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैंने ये पीसीबी हेडर्स लगा दिए हैं जिससे हम इस रिले को ईज़िली कनेक्ट कर सकते हैं, because इस रिले में भी यहाँ पे ये पीसीबी हेडर्स होते हैं जिनके ऊपर टोटल सिक्स पिन्स होती हैं, because ये फोर Channel Relay Module है जिसमें एक ग्राउंड और वीसीसी के लिए रिजर्व होगा और जो बाकी के चार हैं वो इनपुट्स होंगी। तो यहाँ पे भी मैंने ये सिक्स पिन्स लगाई हैं जिसमें एक ग्राउंड और वीसीसी है और बाकी चार इनपुट्स हैं जो यहाँ पे आने वाली हैं। तो सबसे पहले तो हम इस मॉड्यूल को इस रिले के साथ इंटरफेस करना सीखते हैं कैसे हम कर सकते हैं। तो उसके लिए भी यहाँ पे मैं जंपर वायर का इस्तेमाल करूँगा। तो इसमें से जो मेरा फर्स्ट वाला है वो ग्राउंड है, सेकंड वीसीसी और बाकी चार इनपुट्स हैं। तो मैं उसको इस तरीके से कनेक्ट कर सकता हूँ, ग्राउंड, वीसीसी और ये बाकी चार इनपुट्स।
तो ये वायर यहाँ पे मेरी कनेक्ट हो गई है। तो अब मेरे को ये जो दूसरा एंड है वायर का वो इस रिले के साथ कनेक्ट करना है, वो भी आपको मैं करके दिखा देता हूँ। ये ब्लैक वाला मेरा ग्राउंड था तो इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दिया, वाइट वाला वीसीसी था तो इसको वीसीसी के साथ कनेक्ट कर दिया। बाकी चार जो बचे हैं वो इसके इनपुट्स हैं। ये चारों इनपुट्स यहाँ पे कनेक्ट हो गए हैं। तो इस तरीके से आपका जो मॉड्यूल है ये रिले के साथ कनेक्ट हो जाएगा। अभी अगर आप इस मॉड्यूल को ऑन करके देखें तो सबसे पहले मैं रिसीवर को ऑन कर देता हूँ। ये रिसीवर ऑन होते ही आपने जो ये आवाज़ सुनी, ये रिले भी हमारा ऑन हो गया है। अभी हमने कोई भी लोड कनेक्ट नहीं किया है। अभी ट्रांसमीटर को कनेक्ट करते हैं। तो ट्रांसमीटर कनेक्ट करते ही अभी क्योंकि सारे बटन्स ऑफ थे, ये ऑफ हो गया है। अब यहाँ से जब हम कोई बटन प्रेस करेंगे, सपोज मैं यहाँ से फर्स्ट बटन प्रेस करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ से एक रिले ऑन हो गया है। सेकंड बटन प्रेस करने से सेकंड रिले ऑन हो गया है। थर्ड बटन से ये वाला हो गया, फोर्थ से ये हो गया। सीक्वेंस यहाँ पे वायर्स जो हमने लगाई है उनके ऊपर डिपेंड करेगा। आप चेंज कर देंगे तो ये सीक्वेंस भी चेंज हो जाएगा। अभी हम इसके साथ कोई भी एक्स्ट्रा लोड कनेक्ट कर सकते हैं। तो लोड कनेक्ट करने के लिए मैं आपको इसके साथ तो आप चार लोड्स कनेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास एक और रिले है यहाँ पे जो कि एक सिंगल चैनल रिले है, वर्किंग दोनों की सेम है। इसके साथ एक सिंगल लोड कनेक्ट होगा। तो आपको ये वायर्स मैं इसके साथ कनेक्ट करके दिखाता हूँ और एक सिंगल बल्ब को ड्राइव करके दिखाता हूँ, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से ये काम करता है। तो गाइस यहाँ पे मैंने इस सिंगल रिले के साथ इस मॉड्यूल को कनेक्ट कर दिया है। इसमें सिर्फ तीन वायर्स लगी हैं, एक वीसीसी और एक ग्राउंड और इसकी एक सिग्नल पिन। और इस रिले के साथ आगे ये मेरा लैंप कनेक्टेड है। तो रिले के कनेक्शंस ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में बताए हुए हैं, आप वो वीडियो देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएंगे कि किस तरीके से रिले काम करता है और के कनेक्शंस कैसे लगाए जाते हैं। तो ये सर्किटरी हमारी रेडी है। तो अभी पावर ऑन करते हैं, मेन लाइट लाइन में ऑन करता हूँ और ये मैंने ऑन कर दिया। अब जो सारा कंट्रोल है हमारा वो इस ट्रांसमीटर के ऊपर आ गया है। जैसे ही मैं ये फर्स्ट बटन है जो इसके साथ इंटरफेस किया इसको प्रेस करूँगा, ये लाइट ऑन हो जाएगी। तो चलिए करके देखते हैं। देख सकते हैं मैंने स्विच ऑन कर दिया यहाँ से, तो वो लाइट ऑन हो गई है। उसके कॉरस्पॉन्डेंस जो पीसीबी के ऊपर एलईडी थी वो भी ऑन हो गई है। इसको मैं ऑफ़ कर देता हूँ अभी यहाँ से, तो वो एलईडी भी ऑफ हो गई और वो लाइट भी ऑफ हो गई है। तो इस तरीके से आप इस आरएफ रिमोट की हेल्प से और एक रिले बीच में लगाकर किसी भी होम अप्लायंस को कंट्रोल कर सकते हैं।
गाइस, इस वीडियो में जितने भी पार्ट्स मैंने यूज़ करे हैं इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इस प्रोजेक्ट को अपने घर पे बनाना चाहते हैं, इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, तो वहाँ से आप सामान परचेज़ करके खुद इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं। उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, इससे आपको मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग, थैंक यू।